तो गाइस यहाँ पर एक फॉक्सी भी है। वो ये तो मुर्गी को खाना चाहता है भाई, इसके पीछे ही पड़ गया। ओ ये देखो, मार दिया भाई। हे मेरे प्यारे दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? तो हम आ चुके हैं एक बार फिर से Minecraft की दुनिया में। जी हाँ गाइस, काफ़ी टाइम से हमने Minecraft नहीं किया, तो भाई मैंने सोचा क्यों ना भाई आज इसका एक और एपिसोड किया जाए। तो पिछली बार भाई साहब हमने एक छोटा सा घर बनाया था और हमने एक विलेज भी फाइंड किया था भाई। तो आज का जो हमारा टारगेट है ना, वो एक डॉगी को फाइंड करना। जी हाँ भाई, पिछली बार मैंने इस विलेज के पास दो तीन डॉगी भाई, एक नहीं दो तीन डॉगी देखे थे, तो भाई हम उसको टेम करने वाले हैं। तो चलो गाइस देखते कि वो मेरे को मिलते कि नहीं मिलते। और यहाँ पर बहुत ही बड़ी केव भी है भाई, तो अगली बार हम यहाँ पर माइनिंग करने ज़रूर जाएंगे। तो सबसे पहले चलते इस विलेज के पास, और यहाँ पर एक विलेजर भी है भाई। हेलो सर, क्या हाल चाल? और मेरे को ये फार्मर लग रहा है भाई। चलो भाई इससे बातचीत करते हैं। और सर आपके पास क्या है सर? ओ भाई साहब इसके पास तो बहुत सारा सामान है, लेकिन मेरे पास कुछ भी नहीं है सर आपको देने के लिए। चलो भाई इसको छोड़ो, सबसे पहले मेरे को डॉगी ढूंढना पड़ेगा ना भाई। और पिछली बार जब मैं यहाँ पर आया था ना भाई, तो डॉगी मेरे को यहीं कहीं दिख रहा था भाई, लेकिन अभी मेरे को नहीं दिख रहा। और मैंने सुना है कि भाई ऐसे जंगलों के अंदर बहुत सारे डॉगी रहते हैं भाई, लेकिन पता नहीं कहाँ पर होगा भाई। चलो भाई मुझे ढूंढना तो पड़ेगा ना भाई। पिछली बार तो भाई साहब मैंने यहीं कहीं देखे थे भाई, लेकिन पता नहीं कहाँ चले गए। चलो भाई सबसे पहले इसके अंदर जाके देख लेते कि इसके अंदर क्या मिलता है भाई मेरे को। वो भाई साहब क्या गजब की चीज़ मिली है भाई, घोड़े का आर्मर मिल गया भाई मेरे को। मतलब कि घोड़े को भी हम टेम कर सकते हैं भाई साहब। ओ तेरी मज़ा ही आ गया भाई। चलो भाई मेरे पास बोन है, लेकिन भाई मेरे को डॉगी नहीं दिख रहे। हेलो सर, चलो इसको तो पता नहीं होगा भाई, ये तो अपनी धुन में घूम रहा है। और बहुत सारी केट भी है यहाँ पर भाई, तो इसको कैसे टेम कर सकते भाई मेरे को नहीं पता। और वहाँ पर देखो भाई फॉक्सी भी है भाई। ओ ये क्या कर रहा है भाई? ओ तेरी भाई साहब देखो, फॉक्सी ने भाई साहब एक मुर्गी को मार दिया भाई, बेचारी मुर्गी भाई। ये तो बहुत ही खतरनाक जानवर है भाई ये फॉक्सी। लेकिन भाई साहब मेरे को चाहिए डॉगी भाई, पता नहीं डॉगी कहाँ पर छुपा के रखा है भाई इन लोगों ने। मैंने सुना है भाई इसी जंगल के अंदर कहीं ना कहीं है भाई। और पिछली बार भाई साहब मैंने देखे थे यार, लेकिन कहाँ गुम हो गए भाई। लेकिन यहाँ से मुझे आगे जाना पड़ेगा भाई, कहीं ना कहीं तो मिल जाएगा भाई, इधर किधर तो मिल ही जाएगा भाई। पिछली बार तो यहाँ पर देखा था भाई मैंने। वो ये क्या है? अरे भाई ये तो केट है ना भाई। ओ तेरी भाई मेरे को लगा ये डॉगी है भाई, क्योंकि इसका कलर सफ़ेद था ना भाई। चलो भाई अभी देखना पड़ेगा मेरे को आगे जाके, कहीं ना कहीं तो मिल ही जाएगा भाई। चलो और आगे बढ़ते, शायद यहाँ पर मिल जाए मेरे को। और यहाँ पर देखो मैंने इसको काटा था भाई, इस पेड़ को काटा था। वो एक दो मिल गए भाई मेरे को। मैंने कहा था ना भाई मेरे को यहाँ पर दो मिल सकते हैं भाई। हेलो, वो टेम हो गया क्या? नहीं भाई मेरे पास एक ही बूंद था भाई। भाई साहब मेरे को लगा एक बार में टेम हो जाएगा भाई। चलो भाई मेरे को वापस से घर जाना पड़ेगा। ओके तो गाइस फाइनली हमारे पास बहुत सारी बोन आ चुकी है, मैंने पांच ले लिए भाई। चलो भाई सबसे पहले उस डॉगी के पास चलते हैं। एक बूंद तो खा गया भाई, लेकिन टेम नहीं हुआ भाई, पता नहीं एक बूंद में कैसे नहीं हुआ। चलो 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 भाई, कहीं वो भाग ना गया हो भाई, मुझे उसको ढूंढना पड़ेगा ना भाई। यहीं कहीं देखा था मैंने, इसके पीछे था ना भाई। एक बूंद तो उसको खिला दिया भाई, लेकिन वो टेम नहीं हुआ भाई। चलो चलो भाई मुझे उसको फटाफट ढूंढना पड़ेगा भाई, यहीं कहीं तो था ना भाई। ओ इसके पीछे था ना भाई। चलो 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 भाई देखते हैं यहाँ पर, वो ये रहा, ये रहा भाई। चलो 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 भाई यहीं था ना भाई। हेलो हेलो डॉगी भाई साहब, चलो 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 इस तरफ देखो, इस तरफ देखो, इस तरफ। इसको कैसे टेम करते हैं? वो मिल गया। ओ भाई साहब फाइनली टेम हो गया भाई। चलो भाई फाइनली इसको मैंने टेम तो कर लिया, लेकिन भाई साहब इसको मैं घर कैसे ले जा सकता हूँ भाई? हेलो हेलो डॉगी, और इधर देख बेटा। ओए भाई साहब इसका नाम क्या रखूँ मैं? कमेंट करके गाइस मुझे ज़रूर बताना कि इसका मैं नाम क्या रखूँ भाई। और इसकी गर्दन ऐसे झुकी क्यों है भाई? चलो भाई इसको घर लेकर चलते हैं फटाफट से। आजा आजा। और ये देखो भाई ये बैठ गया भाई, मतलब कि ये पूरी तरह से टेम हो चुका है। चलो गाइस एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको घर लेकर चलते हैं और वहाँ पर उसको बहुत सारा खाना भी खिलाएंगे।
A few moments later.
Okay तो गाइस फाइनली हम अपने घर पर पहुंच चुके और भाई साहब वो मेरे पीछे पीछे आ रहा भाई। चलो सबसे पहले एक काम करते हैं, उसके लिए मुझे यहाँ पर एक छोटा सा घर बनाना पड़ेगा और बाद में भाई हम इसके लिए बहुत बड़ा घर बनाने वाले हैं, लेकिन टेम्परेली भाई, टेम्परेली इसको यहाँ पर छुपा के रखते हैं भाई। कहाँ गया वो? ये देखो भाई साहब कितना क्यूट लग रहा है भाई, मज़ा ही आ गया भाई। मैंने पहली बार टेम किया भाई। चलो भाई वो हेलो भाई कहाँ जा रहा है? इधर आजा, इधर आजा। और भाई साहब ये खाना क्या खाता है भाई? ये खाना क्या खाता है? चलो ये बैठ गया और जैसे ही भाई मैं इसको खड़ा करूँगा तो वो खड़ा भी हो जाएगा भाई। चलो भाई अंदर जा, अंदर जा। और ये खाना क्या खाता है? बून खाएगा क्या? चल ये खा ले, चल खा ले, खा ले, खा ले। और अंदर चल, अंदर चल, अंदर चल, अंदर चल। कोई भाई साहब तेरा दुश्मन आ गया ना तो तेरी चटनी बना देगा भाई। चलो भाई फाइनली हमने इसको यहाँ पर सेफ रख दिया भाई। चलो भाई अभी बहुत रात हो चुकी है, मैं सोने जा रहा हूँ, बहुत थक गया हूँ भाई। इस डॉगी ने मुझे बहुत घुमाया, लेकिन फाइनली हमने इसको टेम कर लिया है और एक नई सुबह हो चुकी है। और मेरा प्यारा डॉगी कहाँ है भाई? हेलो डॉगी भाई साहब कहाँ है? अरे भाई इधर था ना, ये देखो ये रहा मेरा प्यारा डॉगी भाई। और हाँ गाइस मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस कि इसका मैं नाम क्या रखूँ भाई। अभी तक तो मैंने सोचा नहीं है कि इसका नाम मैं क्या रखूँ। और ये देखो खड़ा भी हो गया, बैठ भी गया, खड़ा भी हो गया, क्या बात है, मज़ा ही आ गया भाई इसको टेम करके। तो गाइस ये तो हमारा काम कंप्लीट हो गया, अभी मुझे और काम करना पड़ेगा। तो चलो बाहर की ओर चलते हैं। तो गाइस सबसे पहले मुझे इस घर को कंप्लीट करना पड़ेगा भाई, क्योंकि मुझे बहुत सारे जानवर पालने पड़ेंगे, जैसे कि गाय हो गई, सीप हो गई, मुर्गियाँ हो गई, और क्या हो गई, और सुअर, जी हाँ वो भी तो मेरे को चाहिए ना भाई। चलो भाई ये काम कंप्लीट हो गया। अभी मुझे करना ये है कि यहाँ पर मुझे करनी है खेती, और उसके लिए बहुत सारा खाना भी तो चाहिए भाई, क्योंकि अगर जानवरों को पालना तो उसके लिए खाना भी तो चाहिए ना भाई, उसकी आबादी बढ़ानी पड़ेगी ना मेरे को। चलो भाई ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है और अभी मुझे इसके अंदर पानी डालना पड़ेगा। ये हमारा छोटा सा फार्म बन चुका है, तो ये कंप्लीट हो गया। और यहाँ पर एक लगा देते हैं और एक लगाते हैं यहाँ पर। चलो भाई ये कंप्लीट हो चुका है और अभी मेरे पास बकेट है तो यहाँ से मैं पानी लेकर आऊँगा। पानी की कोई कमी नहीं है भाई, बहुत सारा पानी है। एक यहाँ पर रखेंगे और एक और लेकर आते। तो गाइस फटाफट से पानी डाल देते हैं। चलो भाई फाइनली ये हमारा काम कंप्लीट हो गया। अभी हमने यहाँ पर बीज लगा दिए हैं और इसको यहाँ पर ऐसे ऐसे करना पड़ेगा ना भाई, ताकि हम इसके अंदर बीज लगा सके भाई। और हाँ गाइस नेक्स्ट एपिसोड में हम माइनिंग करने वाले हैं, तो आप लोग मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैं कौन सी जगह पर माइनिंग करूँ, है ना। चलो भाई इसको भी ठीक कर लेते हैं पहले। और अभी मेरे को बहुत सारे बीज भी तो चाहिए भाई। चलो भाई इसको ठीक करो, इसको भी ठीक करो, और ये सारा का सारा ठीक हो गया भाई। चलो अच्छी बात है भाई, ये कंप्लीट हो गया भाई। और अभी मुझे बीज चाहिए भाई, इसके लिए मेरे पास बीज नहीं है भाई, इसको उगाने के लिए भाई।
One minute, 37 seconds later.
तो गाइज फाइनली हम सीप की तलाश में जा रहे हैं और बहुत सारी मुर्गियां भी चाहिए मेरे को, सुअर भी चाहिए भाई मेरे को, लेकिन वहाँ पर मेरे को दो गाय दिख गई है भाई। चलो भाई इसको लेकर चलते हैं भाई। मेरे को सीप तो नहीं मिली, लेकिन इस गाय को लेकर चलते हैं फटाफट से। और मेरे पास केवल दो ही वीट है भाई, तो अभी मैं इसको नहीं खिलाऊंगा भाई। चलो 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 भाई। और ये बीच में नदी तो नहीं आ रही ना भाई? नहीं है, नहीं है। चलो चलो इसको लेकर चलते हैं भाई अपने घर की ओर। और भाई कितनी देर से ढूंढ रहा था भाई, फाइनली मेरे को मिल गई। और एक नहीं भाई, दो दो मिल गई भाई। और इसकी आबादी बहुत ही बढ़ा दूंगा भाई मैं। चलो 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 भाई, बहुत ही काम की चीज़ मिली भाई। और इससे भाई मेरे को लेदर भी तो मिल सकते हैं ना भाई। और लेदर की मदद से भाई साहब हम बहुत कुछ कर सकते हैं भाई। और एक पीछे रह गई, ओए पीछे क्या कर रही है तू? आजा आजा, तेरा खाना तो मेरे पास है। आजा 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 आजा।
चलो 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 भाई, इसको लेकर चलना पड़ेगा। अरे क्या नौटंकी है भाई तुम दोनों की। अरे ये देखो ये देखो कितनी नौटंकी कर रही है। आजा मेरे पीछे पीछे आजा, इससे पहले कि कोई आए और तेरा बैंड बजा दे। मेरे पीछे पीछे आ जाना भाई। चलो चलो चलो, इसको लेकर चलना पड़ेगा ना भाई फटाफट से। चलो मान तो गई भाई फाइनली, और इसको यहाँ पर कैद कर देंगे भाई। और हाँ भाई, मैंने दो सुअर को भी कैद करके रखा भाई। चलो इसको खाना देते हैं और यहाँ से निकलते हैं बाहर की ओर, इसको भी दे देते हैं ना। चलो भाई एक मेरे पास और है। चलो भाई अभी निकलो फटाफट और इसको बंद करो पहले। चलो भाई इसको भी हमने, ओ भाई साहब ये देखो एक बच्चा भी हो गया भाई इतनी जल्दी। अरे तुम तो बहुत ही फास्ट हो भाई। चलो भाई अच्छी बात है, इसकी आबादी बढ़ रही है। तो गाइस आज का ये वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या-क्या करने वाले हैं वो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। एक तो मैं सीप लेकर आने वाला हूँ और मुर्गियाँ भी लेकर आने वाला हूँ। और हाँ गाइस कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना कि नेक्स्ट एपिसोड में हम क्या करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।